अगर आप जेन्युइनली लाइफ में ग्रो करना चाहते हो in terms of career, in terms of relationship, in terms of value in society, तो पांच Biggest Time wasters बता रहा हूं जिनको अभी से अवॉइड करना शुरू कर दो। So number one is debates and gossip. So इस दुनिया में हर एक इंसान के पास एक दिमाग है और उस दिमाग में जो भी इंफॉर्मेशन है उसके पास, उसे लगता है कि वो ही सही है। भले ही वो कितना मिसगाइडेड क्यों ना हो, उसकी बातें बिल्कुल लॉजिकली करेक्ट ना हो, लेकिन फिर भी उसके अकॉर्डिंग वो सही है। और अक्सर जब आप ऐसे लोगों के साथ डिबेट करोगे या gossip करोगे तो उनका जो फिक्स्ड माइंडसेट है वही वो आपके दिमाग में भी ठूसने की कोशिश करेंगे। अगर आप उनके मेंटालिटी को चेंज करने की कोशिश करोगे, वो मानेंगे ही नहीं कि आप सही हो। वो हमेशा मानेंगे कि वही सही है एंड आप गलत हो। आप गलत ही नहीं हो, आप सबसे बड़े चूतिए हो। तो ऐसे लोगों के थॉट्स को, ऐसे लोगों के माइंडसेट को आप कभी फिक्स नहीं कर सकते। सो प्लीज अपना time waste मत करो। एंड अगर आप दूसरों की बैक बिचिंग, निंदा, शिकायत, gossip करने के पीछे पड़े हुए हो, उसमें आपको मजा आ रहा है, तो इसमें आप सिर्फ अपनी टाइम, अपनी एनर्जी वेस्ट कर रहे हो। सामने वाले का घंटा कुछ नहीं बिगड़ रहा है, वो अपनी लाइफ में तरक्की कर रहा है। तो अपनी टाइम, अपनी एनर्जी बचाओ और अपनी लाइफ में तरक्की करो। Mistake number two, thinking about negatives. हमारे लाइफ की एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि हम अपने इनसिक्योरिटीज पर बहुत ज्यादा फोकस करते हैं। आपकी लाइफ में कोई इनसिक्योरिटी है, कोई निगेटिव पॉइंट है एंड उसको लेकर आप कंटिन्यूअसली सोच रहे हो कि यार मेरे लाइफ में ऐसा है, मेरे लाइफ में वैसा है, मैं काला हूं, मैं मोटा हूं, मैं पतला हूं, मैं गरीब हूं। फैक्ट यह है कि किसी भी इंसान की ना लाइफ परफेक्ट नहीं चल रही है। जिस इंसान को आप परफेक्ट मान रहे हो ना, उसके लाइफ में अगर आप झांक कर देखो तो उसकी भी लाइफ आपको सॉर्टेड नहीं लगेगी, उसकी भी लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं। जब तक आप जी रहे हो, जिंदा हो, इस पृथ्वी पर हो, तब तक कोई ना कोई इनसिक्योरिटी, कोई ना कोई निगेटिव पॉइंट, कोई ना कोई प्रॉब्लम आपको सताती रहेगी। और अगर आप उसके बारे में ही सोचकर अपना पूरा टाइम गवाते हो तो ये सबसे बड़ा टाइम वेस्टर है आपके लिए। क्योंकि अल्टीमेटली अगर आपके लाइफ में हजारों प्रॉब्लम्स हैं तो क्या करोगे? रुक जाओगे, बैठ जाओगे, कुछ नहीं करोगे क्या? भाई मेरे लाइफ में सब बुरा चल रहा है, कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा, तो क्या करोगे? रुक जाओगे क्या? फैक्ट यह है कि अच्छे दिनों के लिए तुम्हें बहुत सारी काली रातों से लड़ना पड़ता है, और जब रुक करके बैठना तुम्हारे पास ऑप्शन ही नहीं है तो क्यों अपने निगेटिव्स पर फोकस करते हो? सिर्फ इस चीज पर फोकस करो कि तुम इन काली रातों से निकल कैसे सकते हो। तुम्हारे अंदर जो निगेटिव चीजें हैं उन पर फोकस करके तुम अपने पॉजिटिव चीजों को भी कमजोर कर रहे हो। Third is virtual trap. आज के टाइम में लोग एकदम ऑब्सेस्ड हो चुके हैं अपने फोन्स को लेकर। वो कंटिन्यूअसली सोशल मीडिया स्क्रॉल करते रहेंगे, कंटिन्यूअसली अपने फेवरेट क्रिएटर्स के वीडियोस देखते रहेंगे, मूवीज देखना, चैटिंग करना, पॉर्न देखना, वेब सीरीज देखना। इंटरनेट पे अलग अलग गेम्स आ चुके हैं, लोग ऑब्सेस्ड हो चुके हैं गेम्स को लेकर, वो कंटिन्यूअसली गेम खेल रहे हैं चार चार घंटे। So these are the virtual traps जो आपके माइंड को ना फंसा कर रखती है हमेशा और चाहती है कि कंटिन्यूअसली आप उसमें उलझे रहो। मैं ये नहीं कहता कि ये सारी चीजें पूरा गलत है, अगर ऐसा होता तो आप मुझे भी नहीं देख रहे होते, टेक्नोलॉजी की वजह से आप मुझे देख पा रहे हो। लेकिन फैक्ट यहाँ पर यह है कि आप अपना पूरा टाइम इन्हीं चीजों में दे रहे हो। इन सब चीजों ने आपके दिमाग को इस तरह से हाईजैक कर लिया है कि आप चाह कर भी इनसे पीछा नहीं छुड़ा पा रहे हो।
आपकी उम्र अभी पढ़ाई करने की है, आप काम कर रहे हो, आप कुछ भी कर रहे हो अपने लाइफ में, आप उस पर फोकस ना करके आप इन्हीं चीज़ों में कंप्लीटली घुसे हुए रहते हो। जो आपका फोकस 100% उन चीज़ों पे होना चाहिए जो आपको तरक्की देगी लाइफ में, आप वहां से हटकर इन चीज़ों पर शिफ्ट हो चुके हो। हमारा माइंड कुछ ऐसा है, वो जिस चीज़ पर 100% फोकस देगा उसमें सफलता जरूर हासिल करेगा। लेकिन आप अपने लाइफ में जो भी कर रहे हो ना, उसमें सिर्फ 20% आपका फोकस उसमें है, बाकी जो 80% है आपका दिमाग वर्चुअल वर्ल्ड में घूम रहा है, because ये आपको बहुत अच्छे से अट्रैक्ट कर पाते हैं और आप इनके गुलाम बन चुके हो। तो मैं आपको बता दूं, ये आपके सबसे बड़े टाइम वेस्टर्स हैं और जब तक आप संभलोगे ना, आपके दिमाग में समझ आएगा बाद में आपने कितना time waste किया है, जब तक आप संभलोगे तब तक आप बर्बाद हो चुके होगे। कोई भी चीज हमेशा तभी अच्छी होती है जब आप उसका ओवरडोज नहीं करते हो। और हमारा जो कोर्स है the mind control blueprint course, इसमें हम यही डिस्कस करते हैं कि कैसे वर्चुअल वर्ल्ड की वजह से इंसान का दिमाग गुलाम बन चुका है और कैसे हम इस ट्रैप से निकलकर खुद को एकदम फोकस्ड बना सकते हैं अपने गोल्स के ऊपर। हम कई तरह के गलत एडिक्शंस में फंस चुके हैं इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन को चेज करते करते। हम कैसे इन एडिक्शंस को कंप्लीटली डिस्ट्रॉय कर सकते हैं और एकदम फोकस्ड हो सकते हैं अपने गोल्स के ऊपर। आज के यूथ के सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हमने उस कोर्स में दिया है। लिटरली वो कोर्स बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल है, ये आपका भाई समर कह रहा है। एंड चूंकि आप सब अफोर्ड कर पाओ इसको, इसलिए मैंने इसका प्राइस बहुत ही कम रखा है, बस 499। और उतने ही प्राइस में मैं आपको और ज़्यादा वैल्यू प्रोवाइड कर पाऊँ, इसलिए मैंने दो बुक, दो अमेजिंग बुक्स जो हमारा है, No Fap with extra power and attitude to conquer the world free दिया है उसमें। तो मैं आपका भाई समर आपसे बोल रहा है कि हमारा जो ऐप है Samar Jha, इसको पहले डाउनलोड करो प्ले स्टोर से जाकर एंड उसके बाद हमारे कोर्स में ज्वाइन करो। लिटरली वो कोर्स आपकी लाइफ चेंज करेगी। Point number four is attention seeking behaviour. So आपके अंदर ये हैबिट है कि आप सोशल मीडिया पे फोटोज पोस्ट करते रहते हो, स्टेटस वगैरह चेंज करते रहते हो, आप देखते रहते हो किसने देखा किसने नहीं देखा। आपके अंदर ना एक अटेंशन सीकिंग बिहेवियर है, आपको चाहिए कि लोग मुझे अटेंशन दे। या फिर आपके लाइफ में कोई ऐसा इंसान है जिसको आप पसंद करते हो, आप उसके मैसेज का वेट करते रहते हो, आप हमेशा चाहते हो कि वो आपको अटेंशन दे एंड आप इसके लिए फ्रस्ट्रेट रहते हो अपने लाइफ में। या फिर आप अक्सर खुद को अकेला महसूस करते हो कि भैया मेरे साथ कोई नहीं है, मुझे दोस्त चाहिए, मुझे दोस्ती नहीं चाहिए, मतलब गर्लफ्रेंड चाहिए, आ, मैं अकेला पड़ रहा हूँ। तो पहली चीज़ तो मैं आपको बता दूं, जितना ज़्यादा ऑब्सेस्ड होगे आप किसी को अपने लाइफ में लाने के लिए, उतना ज़्यादा लोग आपसे दूर भागेंगे। क्योंकि रियलिटी ये है कि कोई भी इंसान उस इंसान के साथ कनेक्ट नहीं करना चाहता जो कि अंदर से बहुत खाली है, बहुत ज़्यादा इनसिक्योर है, वो बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड है लोगों को अपने लाइफ में लाने के लिए। क्योंकि लॉजिक ये कहता है कि आप कितने भी फोटोज डाल लो, कितना भी आप किसी से प्यार करते हो, अंधा प्यार करते हो, या फिर कितना भी आप सिंपैथी दिखा लो कि आप अकेले हो अकेले हो, आप रो लो, मल्टीपल इमोशंस दिखा लो, फर्क नहीं पड़ता, आप अल्टीमेटली वही चीज पाते हो जो आप डिजर्व करते हो। लोग आप पे दया कर सकते हैं, लेकिन प्यार और अटेंशन तभी मिलता है जब आप डिजर्व करते हो। तो प्यार और अटेंशन के पीछे कभी भागो मत, खुद को इतना डिजर्विंग बनाओ, खुद को इतना बेहतर बनाओ कि लोग आपको अटेंशन दे सामने से। आपको लोगों के अटेंशन के लिए ना भीख ना मांगना पड़े। And to be very honest, जब आप इमेच्योर होकर लोगों से उनके अटेंशन के लिए भीख मांगते हो, लोगों के अटेंशन के लिए वेट करते हो, तो ये आपका सबसे बड़ा टाइम वेस्ट है। नंबर फाइव पॉइंट बताऊं उससे पहले मैं आपको कहना चाहता हूं कि अगर आपने हमारा ऐप Samar Jha ऐप डाउनलोड नहीं किया अभी तक तो जरूर से डाउनलोड करो।
आप मेरे व्यूअर हो, मैं चाहता हूँ कि हमारा जो ऐप है आपके मोबाइल फ़ोन में जरूर हो। एंड ऑल्सो उसमें जो हमारा कोर्स है the mind control blueprint course, बहुत ही अमेजिंग कोर्स है भाई, लिटरली बोल रहा हूँ, इस कोर्स को जरूर से ज्वाइन करो। अपने माइंड को कैसे कंट्रोल करना है, अपने ब्रेन फॉग वगैरह को कैसे ख़त्म करना है, अपने मेंटल पावर को कैसे ज़्यादा से ज़्यादा इंक्रीज करना है, कैसे बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट बनना है, बहुत सारी चीज़ों को मैंने डिस्कस किया है इस, इस कोर्स में। तो इस कोर्स को जरूर से ना ज्वाइन करो। Point number five, immature relationships. So आज के टाइम में ना कई सारे रिलेशनशिप्स ऐसे बनते हैं कि यार तेरा ना ब्रेकअप हुआ है, चल उसका भी ब्रेकअप हुआ है, चल तुम दोनों ना सेटिंग कर लो। वही इमेच्योर रिलेशनशिप निब्बा निब्बी वाला। देखो रिलेशनशिप के मैं खिलाफ नहीं हूं, अगर तुम किसी से प्यार करते हो, उसके साथ रिलेशनशिप में आ रहे हो, दैट इज ओके. लेकिन फैक्ट यहाँ पर यह है कि मोस्टली जो रिलेशनशिप्स होते हैं टाइम वेस्ट होते हैं। तुम्हें पता है कि जो वादे कस्में हो रहे हैं वो फ्यूचर में निभाए नहीं जाएंगे। और आज के टाइम की मोस्टली रिलेशनशिप्स ना इमेच्योर तरीके से बिल्ड होते हैं, ना ही एक दूसरे को जान रहे हैं, ना ही उसकी क्वालिटीज जान रहे हो, तुम जस्ट तुमने बात करा एंड फिर तुम लोग रिलेशनशिप में आ गए। तो ये तो एक बहुत बड़ा टॉपिक है, इसको मैं अलग तरीके से कवर करूंगा, ये कितना बड़ा टाइम वेस्टर है तुम्हारे लिए। लेकिन दो चीज़ें मैं कहना चाहूंगा इसमें। नंबर वन इज कि तुम्हें पता है कि मोस्टली जो रिलेशनशिप्स हैं वो ब्रेकअप के साथ खत्म होने वाली हैं। तुम जो वादे कसमें कर रहे हो वो जस्ट एक टाइम वेस्ट है। मैंने मोस्टली बोला, सारे नहीं बोला। अब कुछ लोग ऑफेंड होके बोलेंगे नहीं भाई बहुत सारे रिलेशनशिप्स टिकते हैं। भाई टिकते होंगे, रिलेशनशिप अच्छी चीज़ है, ये एक पार्ट ऑफ लाइफ है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है कि तुम्हें सामने वाले को जानना भी तो इंपॉर्टेंट है। तुम नहीं जानते हो उसको, नहीं पहचानते हो, रिलेशनशिप में आ जाते हो, फिर तुम्हारा कटता है, तुम रोते रहते हो कि भाई लड़की चीट कर देती है, लड़का चीट कर देता है। तो पहली चीज़ तो या तो रिलेशनशिप में मत आओ, करियर पे ध्यान दो, या फिर अगर आ भी रहे हो तो भैया पहले जान लो सामने वाले को कि है कैसा वो इंसान। वरना अक्सर ऐसा होता है कि हम जिस इंसान पे सबसे ज़्यादा अपना टाइम स्पेंड करते हैं वो इंसान हमें धोखा देकर चला जाता है एंड फिर हम रिग्रेट करते रहते हैं कि अपना बहुत बड़ा टाइम हमने उस पर स्पेंड कर दिया, अपनी बहुत सारी एनर्जी हमने उस पर स्पेंड कर दी। तो भैया ये सबसे बड़ा टाइम वेस्टर है, रेड फ्लैग है। तो पहले जान लो इंसान को, अगर आना भी है तो। और मैं बोलूँगा कि भैया करियर पे ध्यान दो, सबसे बेस्ट। पैसा है, अच्छा करियर है तो अच्छे रिलेशनशिप्स भी आपको मिल जाएंगे, ऐसे लोग मिलेंगे जो कि एक्चुअल में निभाने वाले होंगे। तो ये थे पांच Biggest Time wasters जिनसे आपको दूर रहना चाहिए, खास करके अपने ट्वेंटीज में। एंड, uh, अगर आपने हमारा कोर्स अभी तक चेकआउट नहीं किया तो जाओ हमारे ऐप को डाउनलोड करो पहले Samar Jha, एंड उसके बाद कोर्स को चेकआउट करो जरूर से एंड ज्वाइन करो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई है। पसंद आई है तो फटाक से क्लिक कर दें एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस देखने के लिए। एंड ऑल्सो अपने भाई समर के वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो यार, जिससे मैं ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो कर पाऊँ एंड हमारा ऑर्गेनाइजेशन ग्रो कर पाए, जिससे हम बढ़िया से बढ़िया वीडियोस हम ला सकें। Thanks for watching guys, love you all.